गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम CNC machining के बारे में एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक को कवर करेंगे। जैसा कि हम पहले भी सीख चुके हैं, CNC मशीनें हमारे मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में एक क्रांतिकारी बदलाव लेकर आई हैं। आज हम बात करेंगे CNC मशीनों के ओपन और क्लोज्ड कंट्रोल सिस्टम के बारे में। Open-Loop सिस्टम, सबसे पहले हम Open-Loop सिस्टम को समझते हैं। इस सिस्टम में स्लाइड्स की मूवमेंट का कमांड stepper motor को दिया जाता है। ये stepper motor एक डीसी मोटर होती है जो डिस्क्रीट स्टेप्स में मूव करती है, मतलब ये छोटे छोटे स्टेप्स में मूव होती है। इसमें कई कॉइल्स होते हैं जो फेजेस में ग्रुप किए गए होते हैं। हर फेज को एक एक करके एनर्जाइज किया जाता है, जिससे मोटर एक एक स्टेप घूमती है। अब इस कंप्यूटर कंट्रोल स्टेपिंग से हम बहुत सटीक पोजिशनिंग और स्पीड कंट्रोल हासिल कर सकते हैं। CNC मशीन में हर सिग्नल के लिए stepper motor एक निश्चित एंगल पर मूव करती है, जिससे स्लाइड की मूवमेंट फिक्स रहती है। लेकिन ध्यान दें कि इस सिस्टम में यह श्योरिटी नहीं होती कि वर्तमान पोजीशन तक सही तरीके से पहुंचा गया है या नहीं। किसी भी प्रकार की त्रुटि को न तो डिटेक्ट किया जा सकता है और नहीं करेक्ट किया जा सकता है। लोड और फिर कटिंग फोर्सेस के कारण लीड स्क्रू में, में बैकलैशेस से एक्चुअल पोजीशन में एरर्स हो सकते हैं। यही कारण है कि यह सिस्टम तब बेहतर काम करता है जब किसी तरह का रेजिस्टिंग फोर्स नहीं हो या बहुत कम हो। अब क्लोव Closed-Loop सिस्टम पर आते हैं। Closed-Loop सिस्टम में एक feedback mechanism होता है। इसमें पोजीशन में किसी भी एरर की जानकारी फीडबैक लूप के माध्यम से दी जाती है। इनपुट डिवाइस इस जानकारी की तुलना डिजायर्ड डेटा से करता है और किसी भी डीविएशन को करेक्ट करता है। फिर करेक्टेड सिग्नल servo motor को भेजा जाता है, जिससे यह सुनिश्चित होता है कि पोजीशन बिल्कुल सही है। यह सिस्टम अधिक एक्यूरेट और रिलायबल होता है, क्योंकि यहाँ फीडबैक लूप के कारण एरर्स को डिटेक्ट करके सही किया जा सकता है। CNC machine classification based on axis. अब CNC मशीनों का एक और प्रकार का क्लासिफिकेशन है जो एक्सिस के आधार पर होता है। चलिए बात करते हैं दो एक्सिस और तीन एक्सिस CNC मशीनों की। दो एक्सिस CNC मशीनों में मूवमेंट केवल दो एक्सिस पर होती है। उदाहरण के लिए एक लेथ मशीन में सैडल लॉन्गिट्यूडनली बेड के साथ मूव करता है और क्रॉस स्लाइड ट्रांसवर्सली सैडल पर मूव करता है। तीन एक्सिस CNC मशीनों में एक और एक्सिस होता है जो टेबल की वर्टिकल डायरेक्शन में मूव करता है, जैसा कि हम मिलिंग मशीनों में देखते हैं। इस सिस्टम में एक तीसरा एक्सिस भी होता है जो पहले दो एक्सिस के लंबवत होता है।
जब हम इन तीनों एक्सिस को साइमल्टेनियसली कंट्रोल करते हैं तो कॉम्प्लेक्स सरफेसेस को मशीनिंग किया जा सकता है। आप सबसे कॉमन एग्जांपल देख सकते हैं मिलिंग CNC मशीन का। इसके अलावा यहाँ स्पिंडल की रोटेशन को हम आसानी से राइट हैंड रूल से समझ सकते हैं। अगर आप अपने दाहिने हाथ की उंगलियों को रोटेशनल मोशन की दिशा में घुमाते हैं तो आपका अंगूठा रोटेशन की दिशा में इशारा करेगा। इससे आपको स्पिंडल की मोशन समझने में मदद मिलेगी। Higher axis machining and its advantages. अब बात करते हैं हायर एक्सिस CNC मशीनों की। मिलिंग CNC सेंटर्स में जेड मोशंस के अलावा दो और एडिशनल मोशंस होते हैं, स्पिंडल की रोटरी मोशन और इंडेक्स टेबल की रोटरी मोशन। ऐसी मशीनरी को हायर एक्सिस मशीन कहा जाता है। आजकल सबसे पॉपुलर मशीन है five-axis milling सेंटर। अब सवाल उठता है, CNC का असली वैल्यू कहाँ मिलता है? higher-axis machining में। ये ऐसी मेथड है जिसे कभी भी मैन्युअली पूरा नहीं किया जा सकता। higher-axis machining के कई फायदे हैं, जैसे कि cycle टाइम को रिड्यूस करना, कॉम्प्लेक्स कंपोनेंट्स को एक ही सेटअप में मशीनिंग करके समय की बचत और इम्प्रूव्ड एक्यूरेसी हासिल की जा सकती है। जब हम सेटअप के बीच पोजिशनिंग एरर्स को कम करते हैं तो हम सटीक परिणाम पाते हैं। इसके साथ ही surface finish को इम्प्रूव किया जा सकता है और टूल लाइफ को भी बढ़ाया जा सकता है, क्योंकि टूल हमेशा वर्क पीस के संपर्क में सही तरीके से रहता है। जब हम टूल को टिल्ट करते हैं तो हम अंडरकट्स और डीप पॉकेट्स को एक्सेस कर सकते हैं। इससे एरर्स कम हो जाती हैं क्योंकि major cutting forces tool axis के साथ अलाइंड हो जाती हैं। Industry applications of higher axis machining. Higher axis machining को स्कल्पचर सरफेसेस की मशीनिंग के लिए एक्सटेंसिवली इस्तेमाल किया जाता है, खासकर aerospace और ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज में। तो स्टूडेंट्स, ये था एक ओवरव्यू CNC मशीनों के open-loop और closed-loop systems का और higher-axis machining का। आप देख सकते हैं कि कैसे एडवांस्ड CNC मशीनें कॉम्प्लेक्स टास्क्स को आसानी से पूरा कर सकती हैं, जिनका मैन्युअली होना संभव नहीं है। उम्मीद करता हूं कि आपको ये लेक्चर इंफॉर्मेटिव लगा होगा।